खराब रास्ता शुरू हो जाता है। एंड यस, ये शुरू हो चुका है ऑलरेडी, सबसे वर्स्ट हाईवे। एंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पत्थर है, इन सब का ख्याल रखना होगा। ओ भाई साहब। So hello awesome people, here's your ABHILASH. तो बताइए क्या हालचाल, welcome you all to very fresh new vlog. ये जाना पहचाना सा लग रहा है आप लोगों को, ये है महालक्ष्मी रिजॉर्ट। चलो आगे जाके बात करते हैं। ये जो रास्ता आप लोग देख रहे हो, ये देख के आप लोगों को थोड़ा बहुत जाना पहचाना सा लग रहा होगा। Yes, is the road to Halflong. आज मेरे साथ जा रहे हैं बाइकर वेद, that is वेद भैया, वेद प्रकाश भैया एंड ओमकार भैया, अमित भैया और अमित भैया के एक दोस्त। मैंने ये अटेम्प्ट लिया है कि silchar से लेके halflong तक का रास्ता by scooty कवर किया जाए। And after the massive flood of the June month, ये थोड़ा बहुत uh, मतलब रिस्की हो चुका है, क्योंकि जिस तरीके से फ्लड होके गया है both in Halflong and in Silchar, road connectivity बहुत ज़्यादा गंदा हो चुका है। यहाँ पर टोल लिया जा रहा है, पहले यहाँ पर टोल नहीं लिया जाता था। एंड यहाँ पर पहाड़ियाँ देखो, मतलब क्या ही पहाड़ है, क्या ही नज़ारे हैं। एंड मैं यही बोल रहा था कि अटेम्प्ट तो लिया है मैंने स्कूटी से जाने का टिल halflong, एंड हाफ अगर halflong नहीं हो पाया then uh, मैं रिटर्न कर लूँगा, वो लोग अगर हो पाए तो वो लोग आगे चले जाएंगे। क्रॉसिंग बालाछरा राइट now. अभी तो ये वाला रास्ता बहुत ठीक है, लेकिन आगे जाके जाने के बाद जो मिलेगा ना हम लोगों को, वो तो अल्टीमेट ही मिलने वाला है गाइस, वो अल्टीमेट मिलने वाला है। आप नज़ारे को एंजॉय कीजिए, आप सिनेमेटिक्स को एंजॉय कीजिए। जब खराब रास्ता आएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। एक टर्निंग है, राइट टर्निंग, उस राइट टर्निंग को क्रॉस करने के बाद से ही खराब रास्ता शुरू हो जाता है। एंड यस, ये शुरू हो चुका है ऑलरेडी। इस तरीके के रोड्स पे मैं पहली बार चलाने वाला हूँ। इस हाईवे को माना जाता है Assam का सबसे ज़्यादा डेडलीस्ट हाईवे एंड सबसे वर्स्ट हाईवे। एंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा छोटे छोटे पत्थर है, इन सब का ख्याल रखना होगा ताकि कुछ प्रॉब्लम्स ना हो। ये जो व्लॉग बनाने का मेरा पर्पस है ये यही है कि ताकि आप लोगों को एक फ्रेश अपडेट मिल सके silchar to halflong का रोड का कंडीशन अभी कैसा है। रोड तो बहुत ज़्यादा गंदा है और यहाँ पर स्पीड ब्रेकर भी दिया हुआ है। I don't know why इतने ख़राब रास्ते में भी स्पीड ब्रेकर। रास्ते पे धूल, बहुत ज़्यादा धूल है, रास्ते पे बहुत ही ज़्यादा धूल है। और मैं यही सोच रहा हूँ कि कौन सा वाला पार्ट में मैं कैमरा ऑफ करूँ, कौन से वाले पे नहीं। एक्चुअली मुझे इस एरिया का नाम नहीं पता। एंड ये जो आप क्लाइंब देख रहे हो ये बहुत ज़्यादा स्टीप क्लाइंब है। एंड uh, इन सब uh, धूल वाले रास्तों पे हम लोग ब्रेक नहीं लगा सकते ऑन अ स्कूटी। अगर ब्रेक लगाया तो गया, कुछ इस तरीके का हालत है, ब्रेक अगर लगाया then गया। एंड बाइक से फिर भी थोड़ा बहुत इजी हो जाता है। एंड वहाँ पर मेन रोड बनना है एंड ये वाला जो रोड है ये ऑल्टरनेटिव रोड है। ओमकार दा को चलाने में तो बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, उनका offroading बाइक है, आराम से वो जाएंगे। यहाँ पर जैसे देख सकते हो यहाँ पर नया ब्रिज बनाया जा रहा है, then ये रोड इस तरफ से जाएगा। तो अभी हम लोग हैं इस तरफ और वो रहे हम लोगों के बाइकर वेद भैया और ओमकार भैया वहाँ पर रेस्ट ले रहे हैं। यहाँ यहाँ पर धूल देख सकते हो किस लेवल का धूल है। एंड वेद भैया आगे है, उसके बाद ओमकार भैया एंड उसके बाद कोई सीरियल नहीं। अगर मैं आगे जा पा रहा हूँ तो मैं जा रहा हूँ, अगर ये भाई अगर आगे जा पा रहे तो ये जा रहे हैं, नहीं तो अमित भाई अगर आगे जा रहे हैं then Amit भाई जा जा पा रहे हैं। तो हम चारों के लिए that is Omkar भैया मेरे लिए और अमित भैया एंड ये भैया जो सामने जा रहे हैं आर वन फाइव लेके, हम चारों के लिए ये रोड बिल्कुल ही न्यू है। एंड हिमालयन के तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। एंड ट्रक लेके थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, जो पीछे का चक्का है वो स्किट हो रहा है। रास्ते का हाल तो देख ही सकते हो, पिच तो है ही नहीं। पिच का एक्सपेक्टेशन भी आप लोग मत रखना अगर आप लोग फ्रॉम silchar to halflong आप जर्नी कर रहे हो। पिच का एक्सपेक्टेशन, पिच रोड का एक्सपेक्टेशन uh, एकदम ही मत रखना। गो स्लो, लैंडस्लाइड जोन, और ये वाला जो जोन है ये है लैंडस्लाइड जोन। सो अच्छा हुआ बारिश नहीं दे रहा है, नहीं तो लैंडस्लाइड होता ज़रूर से। अमित भाई आगे जाने का कोशिश कर रहे हैं, होप सो। एंड हम सब लोग एक ही साथ साथ ही जा रहे हैं। तो उस तरफ से रॉन्ग है। ओमकार भैया वहाँ पर चले गए थे, I think उन्होंने सोचा था यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा ये वाला पार्ट, कनेक्ट नहीं हुआ। व्यूज़ तो गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन इस रास्ते के चक्कर पे हम लोग व्यूज़ एंजॉय नहीं कर पा रहे एंड वही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। यहाँ पर किस तरीके से पहाड़ काटे गए हैं एक बार चेकआउट कीजिए, किस तरीके से यहाँ पर पहाड़ कटआउट किया गया है। एंड uh, I think आज बैक पेन मेरा होने वाला है, hundred and ten percent sure.
मुझे ले रहे हो सबसे ज्यादा मजा ले रहा है।
Skid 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 का स्कीट का स्कीट का मजा ले रहा हूँ। तो यहाँ पर सेडलिंग करते हुए ओमकार भैया, ये मेरा एंटॉर्क मुझको इतना सपोर्ट कर रहा है, like seriously I have never expected that मैं एंटॉर्क लेके इस तरीके से इस तरीके के रोड पे मैं ट्रैवल करूँगा in future. And yes, bike से तो फिर भी इजी हो जाता है गाइस, लेकिन स्कूटी से <laughs> गर्मी के मारे तो हालत ख़राब, पसीना निकलना शुरू हो चुका है, इतना ज़्यादा कंसंट्रेशन देना पड़ रहा है। अभी अभी साढ़े नौ बज रहा है, हम लोग निकले थे साढ़े आठ को, एक घंटे में यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं। This road feels जन्नत after crossing those off roadings. This road is really feeling like जन्नत। कैसा चल रहा है?
मतलब अच्छा रास्ता मिला।
थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत <laughs> फिर से खराब मिलने वाला है। हाँ चलो, स्किट खा रहा है, स्किट। यहाँ से फिर से शुरू होता है बुरा रोड, I hope so. यहाँ पर आ, मतलब जो रोड है यहाँ पर फिर भी चलाया जा सकता है, इसीलिए मैं विंडशील्ड लगा लेता हूँ ताकि थोड़ा बहुत इजी हो जाए। एंड uh, ये पार्ट I think जल्दी बन जाएगा, इसमें ज़्यादा लेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी रोड्स ग्रेवल करके, मतलब ग्रेवल या फिर मिट्टी वो सब दे के रखे हैं। एंड पिच जल्दी कर देंगे। I think सामने जो कनेक्टिविटी इशू है उसको ठीक करने के बाद वो लोग पिच करने वाले हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मशीन्स वगैरह तो चल रहे हैं, पी डब्ल्यू डी अच्छा काम कर रही है। पहाड़ी जो रोड्स होते हैं, कभी भी ये मतलब बिलीव मत करना कि रोड्स बहुत ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, हाईवे टाइप रोड्स मिलेंगे, प्लेन पिच रोड्स मिलेंगे, आ, क्योंकि पहाड़ी रोड्स बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं। आ, अगर उनको अगर अच्छी तरीके से मेंटेन किया गया, just like the Meghalaya road जिस तरीके से मेंटेन किया जाता है, आ, तो फिर थोड़ा बहुत थोड़े बहुत समय के लिए ये ठीक रहने वाला है, नहीं तो फिर टूटा फूटा आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा। नेवर एक्सपेक्ट अ टूटा फूटा लेस रोड इन पहाड़ी एरियाज। और एक गाइस मैं बात मेंशन करना चाहूँगा, इन सब रोड्स पे अगर आप आना चाहते हो then दो सोलो मत आइए। अगर आप बिगिनर हो या फिर दो तीन बार आ चुके हो फिर भी आप सोलो मत आइए, आप लोग ट्राई करना एक ग्रुप आए, क्योंकि कुछ भी अगर प्रॉब्लम होता है then यहाँ पर आपको मतलब कोई भी शॉप नहीं मिलने वाला है, कोई भी लोग नहीं मिलने वाले हैं, आ, आपको खुद ही सोल्यूशन निकालना पड़ेगा। अगर ग्रुप आते हो then थोड़ा बहुत ईजी हो जाता है, तो आप लोग डिस्कस कर सकते हो प्रॉब्लम के बारे में अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो। अगर आप केयरफुली राइड करोगे then इतना ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होने वाला है। मैन एट वर्क गो स्लो, यहाँ पर जो गो स्लो लिखा हुआ है आ, मतलब ये नहीं लिखने से भी होगा, क्योंकि हम लोग बहुत स्लो जा रहे हैं। यहाँ पर I hope से लैंडस्लाइड हुआ है कुछ दिन पहले, या फिर लैंडस्लाइड तो होता ही रहता है। किस तरीके से पे, पेड़ ऊपर से गिर रहे हैं आप लोग देख ही सकते हो। यहाँ पर फर्स्ट वाटर क्रॉसिंग मिल चुका है and let me cross this one. वो बहुत इजी था, बहुत इजी, बहुत इजी, बहुत ज़्यादा इजी था। गड्ढा नहीं था, प्लेन रोड था, उसमें थोड़ा बहुत पानी जमा हुआ था। एंड ये जो स्टीप क्लाइंब देख रहे हो ये बहुत ज़्यादा स्टीप है, बहुत ज़्यादा स्टीप है। अभी अब सोचो अगर यहाँ पर बारिश होता then क्या होता, अगर यहाँ पर बारिश होता then क्या होता। ओ भाई साहब, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत ब्रेक लिया जाएगा, तो ब्रेक के बाद मैं आप लोगों से मिलता हूँ। चलो,
हम लोग एक बहुत ही खूबसूरत से लोकेशन पे आके रुके हैं। हम लोग हरंगाजाओ बॉर्डर के ठीक पहले हम लोग रुके हुए हैं। एंड यहाँ पर uh, एक बहुत ही खूबसूरत सा एक व्यू है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो ये रहा व्यू, वो रहे हम लोग के ओमकार भैया, वो रहे हम लोग के वेद भैया। का कुछ रोड्स है, आप लोग कंटिन्यू वीडियो देखते ही आ रहे हो, आप लोगों को पता चल भी रहा होगा। एंड यहाँ से भी नीचे का व्यू आप लोगों को दिखाता हूँ, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सा एक व्यू है। वो रहा मेरा बीस्ट, और इसने मुझको इतना सपोर्ट किया। And great thanks to my Ntorq. अगर ये मेरे साथ ना होता तो मैं इस तरीके का कुछ एडवेंचर कर नहीं पाता पहले कभी भी। एंड uh, कहाँ पे और भी बहुत जाना है, जनवरी को बहुत सारा प्लान्स है, फरवरी को बहुत सारा प्लान्स है स्कूटी को लेके। मिलते हैं फिर से मोटो ब्लॉगिंग सेटअप में थोड़ी देर बाद। चलो।